हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी को नमस्कार। आज मैं फिर से हाजिर हूं लेकर के एक विज्ञान की वीडियो। दोस्तों ये वीडियो थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए है, यूपी DELED third semester. तो ये हमारे सामने वस्तुनिष्ठ क्वेश्चंस हैं, इनको हम देखेंगे और रिवाइज करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचती है, ये किसने बताया? तो ऑप्शन सा, ठीक है, ऑप्शन सा ठीक है, आइजैक न्यूटन ने, ऑप्शन सा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, कुम्हार के चौक की गति होती है घूर्णन, वृत्तीय, सरल रेखीय, दोलन। देखिए इसमें ऑप्शन बा दे रखा है जो कि गलत आंसर है। ऑप्शन आ सही है, घूर्णन, क्योंकि जो चाक होता है वो गोल होता है, चाक कैसा होता है? गोल होता है, तो घूर्णन गति होती है और वो अपनी धुरी पर घूमता है, ठीक है, अपनी धुरी पर घूमता है, इसलिए वो गति, कुम्हार के चाक की जो गति है वो घूर्णन गति है। ऑप्शन बा जो है ये गलत है। तो एक बार अपने इस तरह से भी इस क्वेश्चन को रिसर्च कर लें, सर्च कर लें, है ना, कोई डाउट में ना रहे, लेकिन ये सरल रेखीय गति बिल्कुल नहीं होती है, इस बात को आप समझ लीजिए। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, सामान्यतः वृक्ष की लंबाई होती है, तो ऑप्शन सा सही है, तीन मीटर से तीस मीटर तक, तीन मीटर से तीस मीटर तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, प्रथम प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है, option the hand pump. Hand pump जो है वो प्रथम प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर पाँच, अवशेषी अंग होते हैं, जो अवशेषी अंग होते हैं वो अनावश्यक होते हैं, अनवांटेड होते हैं, अनडिजायरेबल होते हैं, उनकी कोई नीड नहीं होती, तो वो अवशेषी अंग कहलाते हैं। ऑप्शन सा, ऑप्शन सा सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ध्वनि तरंगे होती हैं। देखिए जो ध्वनि तरंगे होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य। तो ध्वनि तरंगों में दोनों आते हैं, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य, ठीक है, ऑप्शन दा सही है, ऑप्शन दा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, अनुदैर्ध्य तरंगों के माध्यम के कण उत्पन्न होते हैं, तो ऑप्शन सात सही है। जो अनुदैर्ध्य तरंगों में जो माध्यम के जो कण होते हैं वो तरंग की गति की दिशा के समांतर चलते हैं। अनुदैर्ध्य में माध्यम के कण तरंग की गति की दिशा के समांतर, ऑप्शन सा क्लियर है, सही है। क्वेश्चन नंबर आठ, अनुप्रस्थ तरंगों में माध्यम के कण उत्पन्न होते हैं, तो इसका ऑप्शन आ सही है, ऑप्शन आ तरंग की गति की दिशा के लंबवत। अगला क्वेश्चन लेते हैं, question number nine. Question number nine है, पानी में पत्थर डालने पर पानी की सतह पर उत्पन्न तरंगे होती हैं, ऑप्शन बा केवल अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। अनुप्रस्थ तरंगों में क्या होता है कि जो माध्यम के कण होते हैं वो उसकी दिशा के परपेंडिकुलर होते हैं, लंबवत होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन दा सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, question number ten. Question number ten लेते हैं, घड़ी में मिनट वाली सुई का आवर्तकाल होता है। देखिए जो घड़ी की जो मिनट वाली सुई होती है वो एक घंटे में एक चक्कर लगाती है। ओके, साठ मिनट में एक चक्कर लगाती है, इसलिए इसका आवर्तकाल क्या हुआ, एक घंटा। ओके, ऑप्शन आ सही है, ऑप्शन आ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे चलते हैं। एक कण की आवर्तकाल, एक कण का आवर्तकाल पॉइंट जीरो दो सेकेंड है, उसकी फ्रिक्वेंसी होगी। तो देखिए एक फार्मूला होता है, फ्रिक्वेंसी हमको निकालने का फार्मूला होता है एफ बराबर वन अपॉन टी, एफ बराबर वन अपॉन टी, जहाँ पर एफ फ्रिक्वेंसी है और टी क्या है, आवर्तकाल है। तो इस फार्मूले में हम लगा देंगे। आवर्तकाल कितना दिया है इन्होंने, आवर्तकाल कितना दिया है, आवर्तकाल है इनका point zero two, point zero two. अब देखिए यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो आ जाएंगे, तो दो से सौ को भाग देंगे तो पचास निकल के आएगा। तो फ्रिक्वेंसी हो गई फिफ्टी हर्ट्स। फिफ्टी हर्ट्स देखिए कौन सा ऑप्शन है, फिफ्टी हर्ट्स, यानी कि ऑप्शन बा, ऑप्शन बा जो है सही आंसर है। ठीक है, question number twelve, question number twelve बिल्कुल ग्यारह की तरह है, बस यहाँ पर वेरिएबल्स दिए हुए हैं, न्यूमेरिकल कोई वैल्यू नहीं दी है। ये कह रहे हैं किसी तरंग के आवर्तकाल तथा आवृत्ति में संबंध होता है। तो अभी मैंने फार्मूला बताया था एफ बराबर वन अपॉन टी, फ्रिक्वेंसी बरा-, फ्रिक्वेंसी जो होती है वो प्रोपोर्शनल होती है आवर्तकाल के, सॉरी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है आवर्तकाल के। अब इनको थोड़ा सही कर लीजिए, तो इनको, अ, तिरछी गुणा करेंगे तो देखिए एफ इंटू टी बराबर वन, एफ इंटू टी बराबर वन, ये आंसर होगा। तो यानी कि ऑप्शन सा, सा सही है। ठीक है, ऑप्शन सा is the correct answer. Question number तेरह चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है अनुप्रस्थ तरंगों में दो श्रृंगों के बीच की दूरी। देखिए तरंगों में जो दो श्रृंग हो या दो गर्त हो उनके बीच की दूरी जो है वो लैम्डा कहलाती है, तरंग दैर्ध्य कहलाती है, इसलिए ऑप्शन सा इज द करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, डॉक्टर थर्मामीटर में ताप मापने का विभाजन स्केल होता है पिचानवे डिग्री फॉरेनहाइट से एक सौ दस डिग्री फॉरेनहाइट। ऑप्शन सा, ऑप्शन सा इज द करेक्ट आंसर। ठीक है, ऑप्शन सा is the correct answer. Question number पंद्रह पे आते हैं। हरित लवक पाया जाता है वनस्पति केशिका में। हरित लवक वनस्पति कोशिका में पाया जाता है। Option the is the clear answer. Question number सोलह, टेलीफोन का आविष्कार किया था ग्राहम बेल ने। ऑप्शन आ सही है, टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया था। Option A is the correct answer. अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह, कार्बन का क्रिस्टल रूप है काजल, कोयला, जंतु चारकोल, हीरा। देखिए कार्बन का जो क्रिस्टल रूप है वो क्या है, डायमंड, हीरा। ऑप्शन दा, ऑप्शन दा इज द करेक्ट आंसर।
क्वेश्चन नंबर अठारह, द्रव के गैस में बदलने को कहते हैं क्या? जब कोई लिक्विड किसी द्रव में, सॉरी, जब कोई लिक्विड किसी गैस में चेंज हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं? बाष्पीकरण, वेपराइजेशन। तो ऑप्शन सा is the correct answer. Question number nineteen पे चलते हैं। चना ऑब्लिक मटर की जड़ों की गांठ में पाया जाना वाला जीवाणु है राइजोबियम। चना ऑब्लिक मटर की जड़ों की गांठों में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा है? Rhizobium. Option A, option A is the correct answer. Question number बीस, क्वेश्चन नंबर बीस है, बर्फ का गलनांक होता है। देखिए जीरो डिग्री सेल्सियस पर जो बर्फ होती है वो गलने लगती है, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ क्या होती है? गलने लगती है, क्योंकि जो लिक्विड होता है वो माइनस डिग्री में जाने पर बर्फ बनता है, लेकिन जीरो डिग्री, जीरो डिग्री पर आने पर वही जो बर्फ है वो क्या होती है? वो पिघलने लगती है, गलने लगती है। इसलिए इसका बर्फ का गलनांक कितना है? Zero degree Celsius. Option A is the correct answer. अगला क्वेश्चन लेते हैं, question number twenty one. Question number twenty one कह रहा है ऊष्मा का संचरण कितनी विधियों द्वारा होता है? तो ऊष्मा का संचरण जो है वो तीन विधियों द्वारा होता है, ठीक है। विकिरण द्वारा, है ना, रेडिएशन जिसे कहते हैं, संवहन द्वारा और दूसरा तरंगों के द्वारा, ठीक है। Option A is the clear answer. Question number बाईस, ऊष्मा के सुचालक हैं। लोहा भी ऊष्मा, लोहा भी ऊष्मा का सुचालक है, तांबा भी, एल्युमिनियम, ये तीनों के तीनों मटेरियल हैं, तो ये तीनों के तीनों ऊष्मा के सुचालक हैं, इसलिए option the, the is the correct answer. Okay, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, सॉरी क्वेश्चन नंबर तेईस, ऊष्मा के कुचालक हैं। तो हवा, पोर्सिलिन, ऊन, ये सब क्या है? ये सब मटेरियल नहीं है, ठीक है। तो ये सब क्या है? ऊष्मा के कुचालक हैं। तो option the is the correct answer. Question number चौबीस, प्रकाश का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है सूर्य। सूर्य सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है प्रकाश का। Option the, option the is the correct answer. Question number पच्चीस, प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत हैं सूर्य, जुगनू, तारे सभी। Option the, option the is the correct answer. ये सारे के सारे सूर्य के प्राकृतिक स्रोत हैं, ह्यूमन मेड नहीं है, प्राकृतिक स्रोत हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, दीप्त वस्तु नहीं है। ऑप्शन आ दर्पण। देखिए दीप्त का मतलब होता है जो वस्तुएँ स्वयं प्रकाश उत्पन्न करती है वो दीप्त कहलाती हैं। तो दर्पण है वो कोई प्रकाश उत्पन्न नहीं करता, इसलिए वो दीप्त वस्तु नहीं है, इसलिए option A is the clear answer.
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करती हैं कहलाती हैं दीप्त वस्तुएं। ऑप्शन आ ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन आ सही है। Question number twenty eight, car, bus तथा ट्रक के चालक के पास दाईं ओर एक दर्पण होता है, उसकी सहायता से चालक अपने पीछे आने वाले वाहनों को देखकर सतर्क हो जाता है। ये दर्पण है उत्तल दर्पण, ठीक है, उत्तल दर्पण। जो हमारे वाहन होते हैं उनमें राइट साइड में जो दर्पण लगा होता है जिससे हम पीछे की आने वाली सवारियों पर नजर रख सकें, तो वो दर्पण जो है उत्तल दर्पण होता है। ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, कंपन करने वाली वस्तु द्वारा एक कंपन में लगा समय कहलाता है आवर्तकाल। जब कोई वस्तु कंपन कर रही है, मान लीजिए कोई पेंडुलम है, वो इधर गया और इधर आया, तो एक सेकंड में उसने जो पूरा चक्कर लगाया वो क्या कहलाता है उसका आवर्तकाल। ठीक है, तो ऑप्शन आ इज द सही answer, clear answer. Question number तीस, दाढ़ी बनाने में जिस दर्पण का उपयोग होता है वो दर्पण कहलाता है अवतल दर्पण। दाढ़ी बनाने में अवतल दर्पण का यूज होता है। Option A, option A is the correct answer. Question number इकतीस, किस दर्पण में प्रतिबिंब सदैव आभासी, सीधा तथा वस्तु से छोटा बनता है? उत्तल दर्पण। उत्तल, ये बहुत याद रखने वाला क्वेश्चन है। उत्तल दर्पण एक ऐसा दर्पण है जिसमें जो इमेज होती है वो आभासी होती है, सीधी होती है तथा वस्तु से छोटी होती है। तो option B is the correct answer. Question number thirty two, किस दर्पण में प्रतिबिंब सदैव वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से बड़ा बनता है? अवतल दर्पण। अवतल दर्पण में क्या है कि जो प्रतिबिंब है वो उल्टा बनता है और वस्तु से बड़ा होता है, और लेकिन वो रियल होता है। ठीक है, तो option A is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, वो दर्पण जिसके बाहरी सतह पर कलई किया जाता है तथा अंदर सतह चमकीला होता है कहलाता है अवतल दर्पण। अवतल दर्पण होता है। ठीक है, option A is the clear answer. Question number चौंतीस है, वो दर्पण जिसके बाहरी सतह पर कलई नहीं होता है बल्कि चमकदार होता है तथा अंदर सतह पर कलई होता है कहलाता है उत्तल दर्पण। ऑप्शन बा उत्तल दर्पण। इस तरह से ये क्या है, उत्तल दर्पण है ये। ठीक है, तो ऑप्शन बा is the correct answer. Question number thirty five, वो दर्पण जिसके अंदर की सतह पर परावर्तनी घटना होती है कहलाता है अवतल दर्पण। ठीक है, इस तरह का अवतल दर्पण होता है, इसमें परावर्तन की घटना होती है इस तरह से, ऐसे। ठीक है, ऐसे ऐसे, ये ये परावर्तन कहलाता है, तो ये अवतल दर्पण पे होता है। ऑप्शन आ आज the clear answer. Question number thirty six, frequency का मात्रक होता है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? दोलन प्रति सेकंड, दोलन प्रति सेकंड या हर्ट्स, हर्ट्स में नापते हैं। तो ऑप्शन बा, बा is the correct answer. Question number thirty seven, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या, वही फ्रिक्वेंसी, एक सेकंड में जितने कंपनों की संख्या होती है कहलाती है frequency. Option A is the correct answer. Question number thirty eight, कंपन करती हुई वस्तु का, कंपन करती हुई वस्तु का अधिकतम विस्थापन कहलाता है आयाम। Option A, A is the correct answer, A is the correct answer. कोई वस्तु का अपनी सतह, अपनी जो मेन पॉइंट है वहां से ये, ये क्या कहलाता है, विस्थापन। ठीक है, तो option A is the correct answer. Question thirty nine, पानी का क्वथनांक होता है। ऑप्शन सा हंड्रेड डिग्री। क्वथनांक का मतलब है जिस टेम्परेचर पर पानी बाष्पीकृत होने लगता है तो कहलाता है क्वथनांक। हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर पानी जो क्या है उबलने लगता है, तो ऑप्शन सा is the correct answer. Question number चालीस, कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो गर्म करने पर ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदल जाते हैं, इस क्रिया को करते हैं ऊर्ध्वपतन। ऊर्ध्वपतन जैसे एक सोडियम है, सोडियम को अगर खुले में रख दें तो वो डायरेक्ट जो है गैस में कन्वर्ट होने लगता है, तो क्या होता है, ऊर्ध्वपतन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, पहाड़ के निकट निश्चित दूरी पर जब कोई ध्वनि उत्पन्न की जाती है तो ध्वनि पहाड़ से टकराकर ऑब्लिक परावर्तित होकर पुनः वापस आती है और पहले उत्पन्न की गई मूल ध्वनि की भांति ध्वनि सुनाई पड़ती है, कहलाती है क्या, प्रतिध्वनि। इको, इको बोलते हैं, इंग्लिश में कहेंगे तो इको, ये प्रतिध्वनि कहलाती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, इसका तो सा सही था। मानव का कान एक निश्चित सीमा के बीच की फ्रिक्वेंसी की ध्वनि सुन सकता है। कौन सा ऑप्शन है, बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक। जो ह्यूमन का जो कान होता है वो बीस हर्ट्ज से बीस हजार तक की फ्रिक्वेंसी की ध्वनि को सुन सकता है, तो ऑप्शन आ सही है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। Question number forty three, BOD biological oxygen demand द्वारा क्या होता है, जल का प्रदूषण का मापन। देखिए जो जल होता है वो कितना सही है कितना खराब है उसकी जानकारी हमें इस बात से पता लगती है कि उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है। तो बीओडी टेस्ट के द्वारा ही हम जल के प्रदूषण की मात्रा पता करते हैं। अगर उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम है इसका मतलब उसमें प्रदूषण ज़्यादा है, अगर उसमें ऑक्सीजन की मात्रा भरपूर है तो उसमें कम से कम प्रदूषण है। तो ऑप्शन आ, जल प्रदूषण जो है वो बीओडी के द्वारा नापा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट।
Question number forty four, global warming का अर्थ है पृथ्वी का गर्म होना। देखिए ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है? ग्रीन हाउस इफेक्ट, पृथ्वी गर्म हो जाती है, पृथ्वी का टेम्परेचर जो है उसके अपने टेम्परेचर से अधिक, पर्यावरण से अधिक बढ़ जाता है, तो उसको ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं। तो पृथ्वी का गर्म होना, option A is the correct answer. Question number forty five, global warming के कारण उत्तरी ध्रुव की बर्फ पिघल जाती है, दक्षिणी ध्रुव की पिघल बर्फ पिघल जाती है। देखिए जो ध्रुव हैं वो पृथ्वी पर ही हैं, तो जब ग्लोबल वार्मिंग होगी तो चाहे नॉर्थ पोल हो या साउथ पोल हो, दोनों पर बर्फ है तो वो बर्फ जो है पिघलेगी ही पिघलेगी, इसलिए ऑप्शन बा is the sorry option सा is the correct answer, option सा इज द करेक्ट आंसर. दोनों ध्रुवों की बर्फ पिघल जाती है। क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, ओजोन परत को कहते हैं जीवन रक्षक परत, तो option A is the correct correct answer. जो ओजोन परत है उसको हम जीवन रक्षक परत कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जो ओजोन होती है वो सूर्य से आने वाली ultraviolet UV, UV radiation, UV radiation को कौन रोकता है पृथ्वी पर आने से? ओजोन परत। क्योंकि जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं अगर वो पृथ्वी पर आने लगेंगी तो उससे बहुत सारी भयंकर बीमारियां होने लगेंगी, जैसे स्किन, स्किन का कैंसर जैसी बीमारियां होने लगेंगी। तो हमारे लिए जो ओजोन है वो अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है, तो ओजोन को इसलिए जीवन रक्षक परत कहते हैं। अगला क्वेश्चन, ओजोन परत के क्षरण का कारण क्या है? देखिए ओजोन परत जो है क्षरण हो रही है, नुकसान पहुंच रहा है ओजोन परत के लिए, तो उसका कारण क्या है? Chlorofluorocarbon, C F C, C F C, C F C जो है ये बहुत ही खतरनाक प्रदूषण है जिसकी वजह से ओजोन परत का क्षरण हो रहा है। तो chlorofluorocarbon, option A is the correct answer. Question number forty eight, दाब का सूत्र है पी बराबर एफ वन है, answer A, option A A is the correct answer, P बराबर एफ वन ए। पास्कल मात्रक है किसका? दाब का। जो पास्कल थे उन्होंने दाब का फार्मूला दिया था, दाब की डिफाइन किया था, तो पास्कल मात्रक है दाब का, option B is the correct answer. अगला लेते हैं, वस्तुओं से ध्वनि उत्पन्न करने की कितनी विधियां हैं? आघात से, रगड़ने से, फूंक मारने से, तारों को खींचने से, सभी। ऑप्शन दा, ये सारी विधियों से हम ध्वनि उत्पन्न कर सकते हैं। Option the is the correct answer. Question fifty one, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का संबंध है, बहुत घनिष्ठ संबंध है भाई। विज्ञान और science और टेक्नोलॉजी आपस में एक दूसरे के कम्प्लीमेंट है, बहुत ही घनिष्ठ रिलेशन है इनका। Option Y is the correct answer.
आधुनिक ईंधन है, देखिए आधुनिक ईंधन का मतलब है वो ईंधन जो प्रदूषण कम करता हो। तो एलपीजी, जितने भी ईंधन इन्होंने दे रखे हैं उनमें एलपीजी सबसे मॉडर्न ईंधन ईंधन है। एलपीजी और पेट्रोल ये कम से कम प्रदूषण करते हैं। तो ऑप्शन सा is the correct answer. और लास्ट सॉरी क्वेश्चन नंबर 53 है, मनोरंजन के साधन है वीडियो गेम, टेलीविजन, कंप्यूटर सभी, ये सारे के सारे मनोरंजन के साधन है। तो option the is the correct answer. और ये लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 54, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान होता है कितना? सैंतीस डिग्री सेल्सियस या 98.6 फ़ारेनहाइट, 98.6 फ़ारेनहाइट। ये option I is the correct answer. तो इस तरह से ये क्वेश्चंस थे, वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन थे, ये 54 क्वेश्चन हमने लिए। इन सबको ध्यान से याद कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है और प्रैक्टिस करते रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें।